हे गाइस, देखिए मैं आपको बताना चाहता हूँ एक ऐसे स्टॉक के बारे में जो हम ऐसा बोल सकते हैं कि अभी वो नींद से उठा है, मतलब सो कर उठा है और अभी इतना ज़्यादा वो तेज़ भाग सकता है। मतलब एग्जाम्पल के तौर पे एफएल इंडिया ले सकते हैं भाई, सही है, एफएल इंडिया एग्जाम्पल के तौर पे हम ले सकते हैं। और भाई वो स्टॉक अभी जागा और स्टॉक के कंपनी में मैं आपको बोलना चाहूँगा बहुत अच्छा मुनाफा हुआ है स्टॉक को। और भाई ये स्टॉक का टारगेट जो है वो भी बताया गया, तो मतलब विद टारगेट भी भागने वाला है। और ये स्टॉक कभी भी आपको एक के बदले दस शेयर दे सकता है, डिक्सन टेक्नोलॉजी से भी दुगना दे सकता है। डिक्सन टेक्नोलॉजी आपको एक के बदले पाँच दिया और ये आपको एक के बदले दस दे सकता है। और आ, आप जो है एग्जाम्पल के तौर पे देख ही सकते हो कि डिक्सन टेक्नोलॉजी कितना ज़्यादा भागे जा रहा है आजकल, एग्जाम्पल के तौर पे देख सकते हैं, सही है। और मैंने मेरा जो फर्स्ट टारगेट इनिशियल टारगेट बोला था वो ट्वेंटी थाउजेंड का, बस आप ये समझ ही लो कि आपका टारगेट आ ही गया। और देखिए मैं आपको बता देता हूँ ये स्टॉक में तब तक तेजी रहेगा जब तक ये stock split नहीं हो जाता, इतना बोल लो स्प्लिट नहीं होता मतलब एक के बदले जिस दिन पाँच मिल जाएगा ना उसके बाद ये स्टॉक जो है ऊपर नीचे ऊपर नीचे ऊपर नीचे जाना आपको दिखाई देगा, सही है। मतलब अभी क्या है कि डेली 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 देखो पाँच फाइव डेज का ग्राफ देखोगे तो तेजी देखने को मिला, सही है। सिक्स मंथ का भी देखो, वन मंथ का भी देखो तो तेजी देखने को मिला। लेकिन जिस दिन ये स्टॉक जो है एक के बदले फाइव मिल जाएगा, आपके डिमेट में आ जाएगा, उस दिन ये स्टॉक आपको अप डाउन अप डाउन करना स्टार्ट कर देगा, मतलब टाइम पास और कंसोलिडेट करना स्टार्ट कर देगा। तो फिर उस टाइम घबराओ घबराना मत, ठीक है, आराम से होल्ड कीजिएगा। तो वीडियो स्टार्ट करने से पहले मैं आपको बता देना चाहता हूँ, मेरा एक और न्यू यूट्यूब चैनल है जिसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में दिया गया है। अगर आप चाहो तो वहाँ पर भी जाके वीडियोस वगैरह <coughs> देख सकते हो। वहाँ पर खुद एक थ्री हंड्रेड रुपीज़ का स्टॉक बताया गया था जो लगभग आपको थर्टी फोर्टी रुपीज़ के आसपास आपको देखने को मिला, शायद फिफ्टी के आसपास होगा। लेकिन प्रमोटर्स ने बहुत बड़ी हिस्सेदारी खरीदी है भाई और स्टॉक बहुत तेज भाग रहा है। आप सोच रहे हो प्रमोटर्स ने ज़्यादा ज़्यादा कितना खरीदा होगा, दस परसेंट, बीस परसेंट, तीस परसेंट, चालीस परसेंट, नहीं भाई, कुछ ज़्यादा ही बड़ा हिस्सेदारी प्रमोटर्स ने खुद की कंपनी में खरीदा। तो मैं आपको खरीदने बेचने की राय नहीं दे रहा हूं, बाकी आप खुद ही जाके देख सकते हो। जब तीन सौ रुपये का स्टॉक आपको फोर्टी रुपीज़ के आसपास देखने को मिलता है तो प्रमोटर्स ने किस तरीके से अपने खुद की कंपनी में स्टॉक खरीदा है, डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक दिया गया है। तो भाई मैं बात कर रहा हूँ यहाँ पर देख सकते हैं मुथूट फाइनेंस के बारे में। भाई मुथूट फाइनेंस का आज के डेट में यहाँ पर देख सकते हैं लगभग आपको सिक्स टू सेवन परसेंट तक का तेजी देखने को मिला। और भाई ये स्टॉक अगर मैं आपको बताऊँ, यहाँ पर देखो फाइव ईयर का चार्ट देखोगे तो भाई स्टॉक ने काफ़ी अच्छा मुनाफा दिया, लेकिन ये जो डेट है ना, ये देखो बस केवल यही प्रॉब्लम देखने को मिला। अगर आपको बिलीव नहीं है तो देखो मैं आपको दिखा रहा हूँ, ये मैक्सिमम चार्ट दिखा रहा हूँ। जब से ये कंपनी आई है देखो धीरे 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 ऊपर जाने को के काम कर रही है, लेकिन ये जो आपको देखने को मिला या थ्री टू सिक्स मंथ, भाई यहाँ पर क्या हुआ जिस वजह से स्टॉक नहीं जा पा रहा भाई, सही है, स्टॉक कभी भी नहीं आगे पीछे जा पा रहा। तो मैं आपको बताना चाहता हूँ गोल्ड, समझ रहे हो ना, सिक्स मंथ से गोल्ड ने इसको जो है तबाह कर रखा है, क्योंकि मोर देन एटी परसेंट जो इसका बिजनेस है वो केवल गोल्ड से ही है। मुथूट फाइनेंस की बात की जा रही है, केवल गोल्ड से ही है। और भाई गोल्ड का प्राइस अगर आप देखोगे तो आप खुद ही देख सकते हैं, ये आपको गोल्ड का प्राइस बताया जा रहा है भाई साहब। हम्म, पहले तो हम मंथ देखेंगे, यहाँ पर देख सकते हैं अगस्त 2020 के अगस्त से आज तक ये स्टॉक देख सकते हो ये कंसोलिडेशन में है। गोल्ड का जो प्राइस है कंसोलिडेशन में है। हालांकि कंसोलिडेशन के बावजूद अगर कुछ देखने को मिलता है तो वो है गिरावट, और कुछ भी नहीं देखने को मिलता है यहाँ पर। तो गोल्ड का प्राइस जब गिरेगा तो मुथूट फाइनेंस में भी आपको गिरावट देखने को मिला, लेकिन अब मान लो कि आप मतलब कि आपको मुनाफा मिलने वाला जिन्होंने लंबा वेट किया होगा भाई मुथूट फाइनेंस में, और जिन्होंने मान लीजिए कि देखो सिक्स मंथ की ये सिक्स मंथ से ये कंपनी जो है लोगों को परेशान कर रहा है, सिक्स मंथ से देखो भाई स्टॉक यहाँ पर देख सकते हो ट्वेल्व हंड्रेड के लेवल पे ये दौड़ता है, कभी भी ये ट्वेल्व हंड्रेड के लेवल पे दौड़ता है, हालांकि ये नीचे भी जाता है तो बाउंस बैक मारता है, नीचे भी जाएगा तो बाउंस बैक मारेगा, लेकिन भाई ये स्टॉक केवल ऊपर जाने के ही लायक है। तो यहाँ पर देख सकते हैं लगभग दो घंटे पहले ये खबर आई है कि 90 percent of the Muthoot Finance asset are the gold loan. सही है, 90 परसेंट जो कंपनी काम करती है वो ज़्यादातर गोल्ड लोन के लिए काम करती है, आप इतना समझ लो, सही है। और गोल्ड एक ऐसा चीज़ है जिसका शेयर का प्राइस कभी भी नहीं गिरता है, अगर गिरता भी है तो ये टेम्पररी गिरावट होती है, जैसे कि आपको निफ्टी में गिरावट देखने को मिलता है। और जब भाई गोल्ड का प्राइस बढ़ता है ना तो मतलब सोच लो, मतलब, मतलब हर जगह सब एक जिनको शेयर मार्केट के बारे में नहीं पता होता उनको भी मतलब बहुत ज़्यादा खराब लगता है। क्यों? क्योंकि भाई सभी को गोल्ड प्यारा है, सही है, सभी को गोल्ड प्यारा है। और उसके बाद यहाँ पर देख सकते हैं लगभग फोर्टीन आवर्स को यहाँ पर देख सकते हैं मुथूट फाइनेंस का रिजल्ट बताया जा रहा है। क्वार्टर थर्ड का यहाँ पर जो नेट प्रॉफिट आया है देख सकते हैं सेवनटीन परसेंट आपको ईयर ऑन ईयर आपको ग्रोथ देखने को मिल रहा है। भाई गोल्ड लोन में अगर आप देखोगे तो बहुत सारे ऐसे बैंक वगैरह, बैंकिंग सेक्टर की वजह से थोड़ा सा मुथूट फाइनेंस को प्रॉब्लम देखने को मिला, क्योंकि भाई देखो मैं आपको बताना चाहता हूँ मुथूट फाइनेंस एक किंग है, इसको हराने वाला शायद ही कोई, शायद ही कोई हो सकता है। लेकिन भाई आरबीआई ने क्या बोला कि जितने भी बैंकिंग है वो भी क्या करते हैं गोल्ड लोन के लिए ले सकते हैं। तो भाई मुथूट फाइनेंस रहा बेचारा एक और बैंक है टोटल पचास। तो भाई अगर ये, अगर मान लेते कि कोई भी इंसान अगर यहाँ पर मान लेते अगर दस दस परसेंट भी अगर एक बैंक गोल्ड लोन देती है तो टोटल चले जाएंगे भाई फिफ्टी परसेंट में। तो मुथूट फाइनेंस को कितना नुकसान देखने को मिल सकता है? एवरेज मैं आपको बताऊं तो मान लीजिए कि ट्वेंटी परसेंट के आसपास बैंक ने दे दिया, फिर भी कुछ तो मुनाफा कम देखने को मिला है। तो इसी वजह से मुझे लग रहा है कि मुथूट फाइनेंस का आपको मुझे थर्टी टू फोर्टी परसेंट के आसपास तो देखने को मिलता, लेकिन बैंकों की वजह से थोड़ा सा, ज़्यादा नहीं बोल सकता, थोड़ा सा गिरावट है और कुछ भी नहीं है। और भाई क्वार्टर थ्री में यहाँ पर देखोगे तो मुथूट फाइनेंस का जो है यहाँ लगभग 22 परसेंट जो है यहाँ पर आपको प्रॉफिट रेज होते हुए आपको दिखाई दे रहा, नेट प्रॉफिट रेज होते हुए दिखाई दे रहा। इस वजह से मुथूट फाइनेंस का पहली बार पूरी जीवन में पहली बार ये स्टॉक का जो टारगेट आपको देखने को मिल रहा है भाई fifteen hundred, one thousand five hundred पहली बार आपको देखने को मिला। नहीं तो पहले तो भाई इसका, इसका जो टारगेट बताया था वन थाउजेंड थ्री हंड्रेड के आसपास ही था, इससे ऊपर जाने की कोशिश भी नहीं करता था। और मुथूट फाइनेंस का पहली बार आज के रेट में यहाँ पर देख सकते हैं मोतीलाल ओसवाल ने बड़ा टारगेट दिया है फिफ्टीन हंड्रेड के आसपास। अब ये स्टॉक मुझे लगता है कि कुछ बड़ा कर दिखाने के आ, मौका में आ चुका है, क्योंकि लास्ट टाइम जब यहाँ पर stock split का जो खबर आया था, सही है, stock split का जो खबर आया था उसको होल्ड मतलब वेट कर दिया गया था, पोस्टपोन कर दिया गया था, लेकिन कैंसिल नहीं किया गया था, पोस्टपोन कर दिया गया था। ये कंपनी अगर चाहे तो एक के बदले आपको दस भी दे सकती है, सही है, एक के बदले दस भी दे सकती है, जैसे कि डिक्शन में हम एक्सपेक्ट कर रहे थे, लेकिन उसने एक के बदले पाँच दिया। भाई काफ़ी है, पाँच भी काफ़ी है उसके हिसाब से। यहाँ पर देख सकते हैं मुथूट फाइनेंस के बारे में बात की जा रही है, जहाँ पर यहाँ पर बोर्ड ऑफ डायरेक्टर ने यहाँ पर खुद ही बताया गया था, सही है, यहाँ पर बोर्ड ऑफ डायरेक्टर ने बताया था कि स्टॉक को स्प्लिट करेंगे। देख सकते हैं स्टॉक को स्प्लिट करने की प्रपोजल वगैरह भी दी जा रही थी, लेकिन भाई इसको जो है रोक दिया गया था, कैंसिल नहीं किया गया था। देखो कैंसिल करने का मतलब भाई नहीं देंगे, अगर कंपनी को नहीं देना था तो भाई पहले क्यों अनाउंसमेंट किया। और भाई देखो मैं आपको बताना चाहता हूँ, कंपनी के पास कैपेसिटी होगा तभी तो इन्होंने अनाउंसमेंट किया।
अगर कैपेसिटी देखो, मान लेते हैं अगर आपके आप मान लेते हैं एबीसी मान लीजिए आप कोई भी बिजनेस चला रहे हो, सही है, आपके बिजनेस में कैश नहीं है और आप बोल रहे हो भाई डिविडेंड दो, कहाँ से डिविडेंड दोगे, कहाँ से दोगे डिविडेंड, जब है ही नहीं कैश तो कहाँ से दोगे डिविडेंड। उसी तरीके से मान लेते हैं अगर आप डिविडेंड दे रहे हो, इसका मतलब साफ साफ पता चलता है कि आपके पास कैश है। अगर अगर मान लेते हैं अगर आप डिविडेंड नहीं देते और इस पैसे को कहीं और लगाना चाहते हो तो भी सही है, लेकिन आपके पास कैपेसिटी है कि आप डिविडेंड दे सकते हो। उसी तरीके से स्टॉक के पास कैपेसिटी है कि स्प्लिट दे सकता है, लेकिन इन्होंने थोड़ा यहाँ पर क्या कर दिया गया है तो फुल स्टॉप लगा दिया। और उसके बाद यहाँ पर देख सकते हैं खुद ही बताया गया था कि मुथूट फाइनेंस, सही है, बोर्ड यहाँ पर जो भी डिसाइड किया था कि भाई यहाँ पर क्या कर दिया stock split के लिए, तो यहाँ क्या कर दिया गया डिफर stock split प्रपोजल जो भी दिया गया था तो डिफर कर दिया। भाई इसका मतलब क्या, इसका मतलब है कि यही है कि डीले कर दिया गया, मतलब लेटर टाइम में आपको दिया जाएगा, समझ रहे हो ना, putting off to a later time, मतलब ये आपको आने वाले दिनों में दिया जाएगा लेकिन कैंसिल नहीं किया गया। तो जिस हिसाब से स्टॉक का टारगेट रखा जा रहा है 1500 के आसपास और कंपनी को काफ़ी अच्छा प्रॉफिट भी हो रहा है, इस हिसाब से ये stock split के लिए कभी भी आपको खबर दिखा सकती है आने वाले दिनों में। और भाई ये ऐसी कंपनी है कि जो अपनी हिस्सेदारी ज़्यादातर लोगों को देता भी नहीं है। यहाँ पर देख सकते हो प्रमोटर्स के पास कितनी हिस्सेदारी है, तो लगभग ये देख लीजिए 73.40 के आसपास प्रमोटर्स के पास देख सकते हो। उसके बाद यहाँ पर देख सकते हैं एफआई वालों के पास कितना है, तो लगभग 15% के आसपास देखने को मिला। डोमेस्टिक वालों के पास कितना है, अगर डोमेस्टिक वालों की बात की जाए तो 7% के आसपास आपको देखने को मिल रही है। और अदर्स की बात की जाए, अदर्स मतलब कौन आएगा भाई, पब्लिक वगैरह आ जाएगी, तो कितना है लगभग 4.50, मतलब टोटल 5% भी पब्लिक को नहीं मिला है मुथूट फाइनेंस खरीदने के लिए। सोच लो टोटल 5% भी पब्लिक को खरीदने के लिए नहीं मिला है। ये आप सोच सकते हो कि स्टॉक कितना तगड़ा होगा। ये देखो आपको एक ग्राफ बना के बताया जा रहा है, पाई चार्ट आपको बना के बताया जा रहा है, जिसमें आप खुद ही देख सकते हो प्रमोटर्स ने पूरी हिस्सेदारी खरीद रखी है, सही है। 1/4 में से यहाँ पर आपको कितना दिया गया, कुछ भी नहीं है। और भाई पब्लिक तो दूर दूर तक दिखाई नहीं देते, क्योंकि जो अच्छे स्टॉक होते हैं वो ज़्यादातर लोगों तक नहीं पहुँच पाते हैं भाई, यही प्रॉब्लम है। और कल को अगर stock split देगी ये, या डिविडेंड देगी या बोनस देगी, कुछ भी होगा तो सबसे ज़्यादा मुनाफा किसको होगा, कंपनी को ही होगा, क्योंकि सारा स्टॉक्स किन के पास है, उन्हीं के पास है। बाकी आप खुद भी समझदार हो, देख सकते हो भाई क्या सही है क्या गलत है। और मुथूट फाइनेंस का कोई कंपटीशन भी नहीं है, एक कॉम्पिटिटर है भी मन्नापुरम फाइनेंस, तो वो भी मुथूट फाइनेंस से नीचे ही है, नीचे ही है, सही है। और अगर आप स्टॉक मार्केट में नए हो, अपना डीमेट अकाउंट वगैरह ओपन करना चाहते हो, तो आप अपना डीमेट अकाउंट एलिस ब्लू में ओपन कर सकते हो। इंडिया का बेस्ट ब्रोकरेज हाउसेस देखने को मिला। ज़्यादातर लोग कंफ्यूज होते हैं कहाँ डीमेट अकाउंट ओपन करना बेस्ट है। आप स्टॉक जीरोधा, एंजल, एलिस ब्लू, कम पैसे में मार्जिन उस पर आप कहाँ ज़्यादा ज़्यादा बेनिफिट कर सकते हो। तो अप स्टॉक में नॉर्मल ऑर्डर सही है, इंट्राडे कवर ब्रेकेट ऑर्डर सही नहीं, जिस वजह से कंपनी का रेटिंग बैड है। उसके बाद जीरोधा एंजल की हाल चाल देख ली जाए तो भाई नॉर्मल इंट्राडे तो सही है, बाकी कवर ब्रेकेट ऑर्डर सही नहीं है, जिस वजह से कंपनी का रेटिंग एक का लो, दूसरे का एवरेज बताया जा रहा है। तीसरा देखोगे तो भाई एलिस ब्लू में सभी बेस्ट है, एक गुड है तो दूसरा वेरी गुड यहाँ पर आपको देखने को मिला। मतलब एलिस ब्लू में सारे फीचर्स एंड फैसिलिटी सही है, कम पैसे में मार्जिन यूज करके आप ज़्यादा ज़्यादा बेनिफिट कर सकते हो। और यहाँ पर भाई देख सकते हो कंपनी को कई जगह अवार्ड भी मिल रखा है, बिल्कुल फ्री में आपका डीमेट अकाउंट ओपन होता है लाइफ टाइम के लिए, एक रुपये भी आपसे चार्जेस नहीं लिया जाता। तो डिस्क्रिप्शन में लिंक है, वहाँ से जाके अपना डीमेट अकाउंट वगैरह ओपन कर सकते हो। और जैसे डीमेट अकाउंट ओपन करते हो इस नंबर पर बोलिए, आपको ये आपको टेलीग्राम चैनल में ऐड करेंगे। कोई प्रॉब्लम, समस्या या कुछ भी आपको देखने को मिल रहा है भाई डीमेट अकाउंट ओपन करते समय कोई भी मुसीबत हो तो आप इस नंबर पर बोल सकते हैं, क्योंकि ये मेरा नंबर नहीं है, ये ब्रोकर का नंबर है, एलिस ब्लू का ब्रोकर का नंबर। तो ये आपको चारों तरफ से हेल्प करेगा डीमेट अकाउंट ओपन करने के लिए।
आप यहाँ पर एसएमएस कर सकते हो, व्हाट्सएप वगैरह कर सकते हो, सही है। बाकी यहाँ आप खुद भी देख लीजिए, डिस्क्रिप्शन में लिंक वगैरह आपको दिया गया है। और देखो अगर मुझसे पूछना चाहते हो तो भाई मैं आपको डायरेक्ट बोलूँगा, मुथूट फाइनेंस एक अच्छी कंपनी है और हालांकि 700 या नहीं 650 के आसपास मैंने खुद ही बोला था खरीदने के लिए, लेकिन जब ये स्टॉक 6 मंथ से परेशान कर रहा था तो फिर बेच के हटा दिया गया था। बाकी अच्छा स्टॉक है भाई, लंबे समय में कभी भी मुनाफा दे सकता है, तो ऐसे स्टॉक को हमें नहीं छोड़ना चाहिए। याद रखो अगर कोई भी अच्छे स्टॉक हैं तो वो ज़्यादातर लोगों को नहीं मिलता, पब्लिक को नहीं दिया जाता है, सभी कुछ बड़े लोग खरीद लेते हैं और पब्लिक को कोई स्टॉक दिया जा रहा है। मान लो कि प्रमोटर ने हिस्सेदारी बेच दी, एफआई वालों ने माल बेचा, डोमेस्टिक वालों ने माल बेचा, तो सब किसके पास जाता, पब्लिक के पास जाता। तो पब्लिक को यहाँ पर फंसाया जाता और यहाँ पर पब्लिक को एक भी माल नहीं दिया जा रहा, एक परसेंट भी नहीं, मतलब कुछ तो खास है। इशारा ही मैं आपको दे रहा हूँ बस।